इस यात्रा का शुरुआज जो शेलजा जी ने, रंदीब जी ने और मैंने जो संकल्प लिया, वो इसलिए लिया, कि हम जानते हैं, यही जोश आज इतना ठंड का समय है, तुम्हें हम गरम करने आए हैं, और तुम जानते हो, शेलजा जी और मैं कभी भी पीछे हटने वालों में से नहीं, हम संधर्ष करना जानते, हम लडाई लड़ना जानते हैं, और हम गुटने टेकना नहीं जानते, यह भी बात रह याद रखना मिलके हम पजाब को रंगला पंजाब बनाएंगे, और बिजली के मामले में पजाब को सरपलस बनाएंगे आज यह जो शुरुवात हम करने जा रहे हैं यह हर्याना के अंदर एक इतिहास रचेगी इस बात को आप याद रखियेगा यह शुरुवात जो है यह आपकी आवाज उठाने के लिए है जो आवाज पिछले दस साल से दबी होई थी जो आवाज दुखी थी जो हर वर्ग जो है जो तरस था आज जो है समय आ गया है भाई और बहनों कॉंग्रेस के सभी करमट कारे करता हूं कि आप उठ जाओ जागो और हक की लड़ाई लड़ने के लिए जो हम निकल रहे हैं इसके लिए संगर्ष हम सबको करना पड़ेगा संगर्ष करने के लिए आप लोग सब तयार हैं सब तयार हो तयार हो दरोगे नहीं दरो मत जैसे राहुल जी कहते हैं किस बात का डरना जब हमने जनता की आवाज उठानी है आम जनता जो तरस है आज दस साल हमने देख लिए पूरे हिंदुस्तान के अंदर क्या हाल हो रहा है पूरे हरियाना के अंदर क्या हाल हो रहा है नतीजा आज यह है जैसे मैंने कहा कि हर वर्ग जो है दुखी हो चुका है और वो यह समय देख रहा है कि किस समय वोटों का समय आए और हम इनको वोटों के जरीए बाहर निकालें यह जो यात्रा शुरू कर रहे हैं हम साथ मे राहुल जी ने अपनी नया यात्रा जो है नौर्टीस से शुरू करी है इस यात्रा का शुरुआत जो शेलजा जी ने रंदीब जी ने और मैंने जो संकल्प लिया वो इसलिए लिया कि हम जानते हैं कि आप लोगों की अवाज अगर उठानी है तो यह काम यह संगर्ष जो कि आज हालात क्या हो रहें आज हालात ऐसे हैं कि जो है सारे के सारा हर तरीके से लोगों को गुमरा करा जाता है क्या बात नहीं होती अब जो है चुनाव का जब समय आ रहा है तब धरम के उपर बात आ रही है आपने देखा कल मैं टीवी पर देख रही थी कि हमारे चार चा जो हमारे आधी शंकर और हमारे सारे के सारबार बार जो है गुमरा करके अलग-अलग मुद्दे लेकर आए जाते हैं इन मुद्दों से जो है बीजेपी जो है आपका ध्यान भटकाने की बात करती है तो ये संदेश जो आज हम लेकर जा रहे हैं कि ये भटकना नहीं है हमने आगे अपना काम करना है और निश्चित तौर से मैं आज आपको वाइदा करके जाती हूँ हर्याना के अंदर कॉंग्रेस की सरकार बनेगी और उस सरकार के अंदर आप लोगों का नेत्रित्व होगा और समर्पित सपाई होने के नाते खड़के जी के जो हमारे राश्ट्रिया धक्ष है और रहुल जी जो हमारे बहुत ही प्रियनेता हैं उनके नेत्रित्व के अंदर हम लोगों काम करना है हम लोगोंने आगे बढ़ना है और बढ़ हम केवल तब सकते हैं जब हमारा कॉंग्रिस का जो कारे करता है वो द्रेड संकल्ब लेकर खड़ा हो जाए और सोच ले कि अब से लेकर लोग सभा तक उसके बाद चुनाव आएगा विधान सभा का लेकिन लोग सभा तक हम लोगाने पूरे मुझबूती के साथ लड़ाई लड़नी है लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो हाथ खड़े करके बताओ मुझे तैयार हो यही जोश आज इतना ठंड का समय है तुम्हें हम गरम करने आए हैं और तुम जानते हो शैलजा जी और मैं कभी भी पीछे हटने वालों में से नहीं जो एक बारी बात कह दी उसको पूरा करके रखते हैं चाहे उल्टा क्यों ना लड़कना हो क्योंकि हमने जनता के लिए संगर्ष करना है जनता के लिए हमने आवाज उठानी और इसलिए मेरा पूरा समर्थन और पूरा साथ शैलजा जी के साथ है मैं आपको एक बात और कहना चाहूंगी समय बार बार नहीं आता ये मौका जो हमारे सामने है ये बदलाव का समय और ये बदलाव ये बदलाव जनता करती है आपने घर घर में जाना है ये बदलाव का संदेश लेकर जाना है कि आप बहुत हो गया दस साल देख लिए इनके जूटे वाइदों के देख लिए नहीं देख लिए मेरी माताएं बहनें बैठी हैं दुखी हो रही हैं कहते हैं मोदी जी की गैरेंटी महिलाओं को दुखा मुक्त करूँगा बताओ भेनों दुखा मुक्त हो गई कह तुम लोग पता नहीं कितनी कितनी गैरेंटी दे रहें पांच लाग की गैरेंटी जो है स्वास के लिए कहा है वो पांच लाग हमेनी नजर आता गैरेंटी देते हैं जनता को कि उनको नोखरी देंगे आज जो है हरियाना बेरोजगारी में नमबर बन पर है सबसे शरम की बात यह हमारे नوجवान बच्चे जो हैं वो जो हैं हताश हैं उन्हें मालुम नहीं हम कहा जाएं आने वाला समय उनको अंदकार नजर आता है इसी तरह से हमारा किसान भाई उसको गैरेंटी देते हैं कि हर साल छे हजार रुपे आपके खाते में डालेंगे अरे पूछो इनसे जाकर सारे दस साल में सारी जेब काटली जेब काटली या नहीं काटली मुझे बताओ सारे के सारे इतनी मेंगाई कर दी कि आज जो है 2023 का जो वाइदा करा था कि हम दुगनी करेंगे आए आज वो दुगनी की बात छोड़ो आज किसान जो है धर्ती पुत्र जो है वो बिलकुल धर्ती के उपर लग गया है ये हालाद इन्होंने पूरे देश के अंदर और हर्याना के अंदर खासतोर से करे हैं तो मैं आपको केवले एक ही संदेश देने आई हूँ हम संगर्ष करना जानते हैं हम लड़ाई लड़ना जानते हैं और हम गुटने टेकना नहीं जानते हैं कि बात आ है याद रखना,। गाम करने के लिए निकले हैं, जनता की अवाज उठाने के लिए निकले हैं, और वो जनता की अवाज उठाद कर रहेंगे। जो गरीब है, जो पिछड़ा है, जो छत्य विरादरी का जो है, जो दुखी है, उसकी आवाज बनकर हम तीनों, मैं शेलजा जी और अंदीब जी निकले हैं, और मेरी आप से प्रातना है, कि आज जो आपने शुरुआत, हिसार की धर्ती से, शेलजा जी के छेतर से जो काल रही है, कॉंग्रेस नियाय यातरा, कॉंग्रेस संदेश यातरा, जो राहुल जी निकाल रहे है, और जो ये संदेश यातरा जो हम निकाल रहे हैं, ये घर घर ये संदेश जाए, कि बदलाव सामने है, और अब हम और नहीं सहेंगे, अब हम और नहीं सहेंगे, अब हम संकल्ब लेकर हम आगे चलेंगे और मैं विश्वास दिलाती हूँ आपको शेलजाजी की तरफ से वो खुद बोलेंगी लेकिन मैं विश्वास दिलाती हूँ कि कंदे से कंदा मिलाकर हर लडाई के अंदर कंदे से कंदा मिलाकर मैं साथ खड़ी होंगी और जो है इस मोहीम को जो हमने शुरू करा है इस मोहीम को हम आगे लेकर जाएंगे आप सब का तहदिर से बहुत बहुत धन्यवाद आज ठंड का समय जरूर है लेकिन जब बदलाव का गड़ी आती है तब इसी तरह से बदलाव शुरू होता है और वो बदलाव का माध्यम आप लोग बनेंगे